अस्वीकरण। प्रयास यह रहा है कि किसी भी कॉपीराइट का उल्लंघन ना किया जाए। यदि हाँ, तो भविष्य के संस्करणों में इसकी स्वीकृति के लिए इसे हमारे ध्यान में लाया जा सकता है। इस डिजिटल सामग्री के किसी भी हिस्से को कागज़ या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर किसी भी तरह से या किसी भी माध्यम से पुनः संग्रहीत, संग्रहीत या वितरित नहीं किया जाना चाहिए जब तक कि अधिकृत ना हो। भाषण और श्रवण विकलांगता वाले उम्मीदवारों के लिए डिजिटल सामग्री। सेक्टर कृषि और संबद्ध। उपक्षेत्र कृषि फसल उत्पादन। व्यवसाय भूनिर्माण और बागवानी। संदर्भ आईडी A G R slash Q शून्य आठ शून्य एक। संस्करण एक दशमलव शून्य। एन एस क्यू एफ स्तर चार। अध्याय पाँच कार्यस्थल पर स्वास्थ्य और सुरक्षा बनाए रखें। इकाई पाँच दशमलव दो बागवानी स्वास्थ्य और सुरक्षा। बागवानी स्वास्थ्य और सुरक्षा। चाहे आप शुरुआती या विशेषज्ञ माली हो, स्वास्थ्य और सुरक्षा हमेशा प्राथमिकता होनी चाहिए। चरणों का पालन करें। रक्षा के लिए पोशाक। त्वचा की जलन, कटौती और कुछ दूषित पदार्थों के जोखिम को कम करने के लिए दस्ताने पहनें। डीईएफटी युक्त कीट विकर्षक का उपयोग करें। मच्छरों और टिक से होने वाली बीमारियों से खुद को बचाएँ। लंबी आस्तीन वाली शर्ट और पैंट पहनें जो आपके मोज़े और ऊँची रबड़ की बूट में फंसी हो। जूते। सनबर्न और त्वचा कैंसर के लिए अपना जोखिम कम करें। लंबी आस्तीन, चौड़ी चौड़ी टोपी, सनशेड और सनस्क्रीन को सन प्रोटेक्शन फैक्टर के साथ 15 या अधिक पहनें। Sunscreen cream. पहले सुरक्षा को रखें। ध्यान भंग उपकरण और रसायनों का ठीक से उपयोग करें और चोट के जोखिम को कम करने के लिए सभी प्रकार के खतरों से अवगत रहें।
लॉन, रसायन और उद्यान उपकरण पर सभी निर्देशों और चेतावनी लेबल का पालन करें। उपकरणों को ध्यान से तेज करें। उपकरणों को बच्चों की पहुँच से दूर रखें। उद्यान उपकरण। गर्मी में अपनी सीमाएँ जानें। गर्मी से संबंधित बीमारी के लिए अपने जोखिम को कम करने के लिए धूप में अपनी गतिविधियों और समय की निगरानी करें। यदि आप ज़्यादातर गर्म मौसम में बाहर काम कर रहे हैं तो अधिक तरल पदार्थ पिएँ। यह विशेष रूप से गर्मी में उन तरल पदार्थों को लेने से बचने की सलाह देती है जिनमें शराब या चीनी शामिल है, बड़ी मात्रा में। अक्सर ब्रेक लेते रहें। छायांकित क्षेत्र में आराम करने की कोशिश करें ताकि आपके शरीर के थर्मोस्टेट को ठीक होने का मौका मिले। अगर आपको मांसपेशियों में दर्द या सांस फूलने का अनुभव हो तो काम करना बंद कर दें। गर्मी से संबंधित बीमारी के संकेतों पर ध्यान दें, जिसमें शरीर का उच्च तापमान शामिल है। सिर दर्द, तेज पल्स, चक्कर आना, मतली, भ्रम या बेहोशी। उन लोगों को देखें जो गर्मी से संबंधित बीमारी के लिए अधिक जोखिम में, जिनमें नए जन्म और चार साल तक के बच्चे, पैंसठ साल या उससे अधिक उम्र के लोग शामिल हैं। जो लोग अधिक वजन वाले हैं, वे लोग जिन्होंने काम या एक्सरसाइज के दौरान खुद को बहुत मुश्किल से धक्का दिया और जो लोग शारीरिक रूप से बीमार हैं या कुछ दवाई लेते हैं। पैंसठ साल के माली। अपने आप को ऊर्जावान बनाने के लिए स्वस्थ भोजन खाएँ।
विकलांग और शारीरिक गतिविधि वाले व्यक्ति के लिए टिप्स। अपने स्वास्थ्य देखभाल प्रदाता से बात करें। यदि आपके पास शारीरिक, मानसिक या पर्यावरण संबंधी चिंताएँ हैं जो बगीचे में सुरक्षित रूप से काम करने की आपकी क्षमता को क्षीण कर सकती है। अपने स्वास्थ्य देखभाल प्रदाता से बात करें। यदि आपको गठिया है तो ऐसे उपकरणों का उपयोग करें जो आसानी से समझ में आ सके और जो आपकी क्षमता में फिट हों। अनुसंधान से पता चलता है कि मध्यम शारीरिक गतिविधि के प्रति सप्ताह सप्ताह 21 बाय दो घंटे आपको अधिक ऊर्जा दे सकते हैं और गठिया के दर्द और कठोरता को दूर करने में मदद कर सकते हैं। यदि आप ऐसी दवाई ले रहे हैं जो आपको नीरस बना सकती है या आपके निर्णय या प्रतिक्रिया का समय बिगाड़ सकती है तो मशीनरी का संचालन ना करें। सीढ़ियाँ चढ़ें या ऐसी गतिविधियाँ करना जिससे चोट लगने का खतरा बढ़ सकता है। मशीन संचालित ना करें। अपने शरीर को सुनें। अपने दिल के डर, थकान के स्तर और शारीरिक परेशानी की निगरानी करें। थकान का स्तर। शारीरिक गतिविधि के लाभों का आनंद लें। सप्ताह में कम से कम 21 बाय दो घंटे सक्रिय रहें। उन गतिविधियों को शामिल करें जो आपके श्वास और हृदय के डर को बढ़ाती हैं और इससे आपकी मांसपेशियाँ मज़बूत होती हैं। बच्चों और युवाओं को दिन में कम से कम एक घंटे सक्रिय रहने में मदद करें।
यदि आप निष्क्रिय हो गए हैं तो हर दिन केवल कुछ मिनट शारीरिक गतिविधि के साथ शुरू करें। धीरे धीरे समय और तीव्रता का निर्माण करें। अपनी रुचि को बनाए रखने, लाभों की श्रेणी को व्यापक बनाने के लिए अपनी बागवानी गतिविधियों को बदलें। टीका लगवाना। इससे पहले कि आप किसी विशेष मौसम में बागवानी शुरू करें, सुनिश्चित करें कि आपका टेटनस, डिप्थीरिया, टीडी टीकाकरण हो जाए। धन्यवाद।